Hyper pigmentation मेलाज्मा, चेहरे के जिद्दी दाग, टैनिंग दूर करने का 7 days challenge. एज के अकॉर्डिंग हमारे चीक्स पर, नोज, फोरहेड पर इस प्रकार से दाग आ जाते हैं। उसे मिटाने के लिए आज हम 7 days का एक सॉल्यूशन बना के फ्रिज में स्टोर करके रखेंगे। एवरी नाइट इसे अप्लाई करना है सोने से पहले। 7 days में ही इसके बेस्ट रिजल्ट मिलेंगे। लेकिन इसके साथ ही हमें एक हर्ब से बने मेडिसिन भी अंदर से लेनी है जो स्किन को अंदर से रिपेयर करेगी और दाग को मिटाएगी। 7 days में ही आपको बेस्ट रिजल्ट मिलेंगे। लास्ट में हम देखेंगे कि कौन से ऐसे Best 5 Foods हैं जो हमें हमारे डाइट में इंक्लूड करने हैं जो दाग मिटाने में बेहद बेस्ट रिजल्ट देंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हम जो सोल्यूशन बनाएंगे वो हमें 7 days के लिए बनाना है, तो उस क्वान्टिटी में हमें इसे बना के रखना है, फ्रिज में स्टोर करके रखना है। सबसे फर्स्ट इंग्रेडिएंट हमें लेने हैं 2 प्याज। लाल कलर के लेंगे तो ज़्यादा बेस्ट रिजल्ट मिलेंगे क्योंकि लाल प्याज का रस हमारे स्किन के लिए बेहद फ़ायदेमंद होता है। एक टॉनिक का काम करता है, स्किन को डिटॉक्स करता है। इसमें एंटीबायोटिक, एंटीबैक्टीरियल और एंटी इन्फ्लामेटरी गुण पाए जाते हैं जो हमारे स्किन को रिपेयर करने में बेहद बेस्ट रिजल्ट देते हैं। दाग के साथ साथ फाइन लाइन मिटाने में, रिंकल्स को मिटाने में और तिल मस्सों को हटाने में बेहद बेस्ट रिजल्ट देता है। 2 प्याज अच्छ-, अच्छे से साफ़ कर लेने हैं और इसे हमें ग्रेटर की मदद से ग्रेट कर लेना है। आप चाहो तो मिक्सी जार में भी इसकी पेस्ट बना सकते हैं। उसके बाद छलनी में ये पेस्ट ऐड कर देना है और इसका रस हमें अच्छे से निकाल लेना है। ये जो रस हमें इस क्वांटिटी में मिल जाता है इसे अलग से हमें रख देना है। अब देखते हैं नेक्स्ट इंग्रेडिएंट। एक मीडियम साइज़ का आलू लेना है, उसे भी अच्छे से साफ कर लेना है। ग्रेटर की मदद से इसकी भी हमें पेस्ट निकाल लेनी है। ये जो आलू होता है इसमें ब्लीचिंग इंग्रेडिएंट पाए जाते हैं जो दाग हटाने में हेल्प करते हैं। इसमें प्रोटीन, जिंक और आयरन भी पाया जाता है जो हमारे स्किन स्ट्रक्चर को सुधारने में हेल्प करता है। एक आलू ग्रेट करने के बाद जो पेस्ट मिलती है सेम वही प्रोसेस करना है। छलनी में इसे ऐड कर देना है और इसका रस हमें निकाल लेना है। ये जो आलू का रस हमें मिलता है ये भी हमें साइड में रख देना है। आलू का और प्याज का रस दोनों हमें साइड में रखने हैं। अब देखते हैं नेक्स्ट प्रोसेस हमें किस प्रकार से करनी है। नेक्स्ट प्रोसेस में हमें एक स्टील का पैन लेना है, उसमें 1 कप पानी ऐड कर देंगे और ये पानी जैसे भी गर्म हो जाता है तो इसमें एक ग्रीन टी का बैग डिप कर देना है। ग्रीन टी में एंटी एजिंग, एंटीऑक्सीडेंट गुण पाए जाते हैं जो पानी में उतर जाते हैं। आपके पास अगर ग्रीन टी का बैग नहीं है, ग्रीन टी पाउडर अवेलेबल है तो वो पाउडर भी आप इसमें ऐड कर सकते हैं। इसमें ढेर सारे ऐसे पोषक तत्व होते हैं जो हमारे स्किन पर एजिंग साइन जो होते हैं वो वक्त से पहले नहीं आने देता है, उसे डिले करने का काम करता है। इसके साथ ही स्किन को बेहद स्मूथ, सॉफ्ट और मुलायम बनाने में हेल्पफुल होता है। नेक्स्ट इंग्रेडिएंट हमें इसमें 2 चुटकी हल्दी पाउडर ऐड कर देना है। हल्दी में एंटीसेप्टिक, एंटीमाइक्रोबियल और एंटीबैक्टीरियल गुण पाए जाते हैं जो हमारे स्किन से जुड़े तमाम प्रॉब्लम्स क्लियर करने में हेल्प करती है। किचन हल्दी आप ले सकते हैं, प्योर होनी चाहिए, जो हमारे स्किन रिपेयर करने में बेस्ट रिजल्ट देती है। ये हमारे दाग को मिटाती है, स्किन डैमेज को रिपेयर करने का काम करती है।
ग्रीन टी बैग और हल्दी पाउडर दोनों मिक्स करने के बाद इसे दो बाफ आने तक अच्छे से उबाल लेना है। दोनों में जो भी पोषक तत्व होते हैं पानी में उतर जाते हैं। बाद में गैस की फ्लेम बंद कर देनी है और इस पानी को हमें ठंडा कर लेना है। ठंडा होने के बाद अलग से पॉट में इसे छान लेना है। छानने के बाद हमने जो आलू और प्याज का रस निकाल के साइड में रखा है, दोनों रस हमें इस पानी में ऐड कर देने हैं और अच्छे से मिक्स कर लेना है। ये हमारा दाग मिटाने वाला 7 days challenge सॉल्यूशन बिल्कुल बनके तैयार है। इसे हमें एक स्प्रे बॉटल में निकाल लेना है। यहाँ पर मैंने दो स्प्रे बॉटल लिए हैं। छोटी जो स्प्रे बॉटल है वो अप्लाई करने में इजी है, इसलिए मैंने उसमें भी निकाल लिया है। इसे हमें फ्रिज में स्टोर करके रखना है। आपके पास अगर स्प्रे बॉटल नहीं है तो आप एक कंटेनर में भर के भी इसे फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं और कॉटन बॉल की मदद से इसे चेहरे पर अप्लाई कर सकते हैं। अब देखेंगे इसे अप्लाई करने का नेक्स्ट प्रोसेस। ये दाग मिटाने वाला सॉल्यूशन हमें कंटिन्यू 7 days तक एवरी नाइट हमें इसे अप्लाई करना है। नाइट में ही आप इसे अप्लाई कर सकते हैं तो आपको बेस्ट रिजल्ट मिलेंगे। 7 days तक कंटिन्यू करना है तो उसके लिए सबसे पहले हम दिन भर में जो भी हमारे चेहरे पर डस्ट होता है, गंदगी होती है, उसे रिमूव करना मस्ट है। हम जो भी मेकअप करते हैं तो उसे हटा देना है। इसे हटाने के लिए हमें एक कोकोनट ऑयल आप ले सकते हैं, जो एक्स्ट्रा वर्जिन कोकोनट ऑयल मेरे पास है, जो अच्छे से सारी गंदगी रिमूव कर देता है। थोड़ा सा कोकोनट ऑयल लेंगे, चेहरे पर इसे स्प्रेड कर लेना है, कॉटन बॉल की मदद से इसे हटा देना है। उसके बाद अच्छे से फेस वॉश कर लेना है। फेस वॉश करने के बाद हमने जो 7 days का सॉल्यूशन बना के फ्रिज में स्टोर करके रखा है उसे हमें अप्लाई करना है। स्किन पर इसे अच्छे से स्प्रे कर लेंगे। उसके बाद हमें एक आलू का स्लाइस लेना है, आधा कट कर लेना है और आलू में अच्छे से फोक की मदद से होल बना लेने हैं और इसे हमें चेहरे पर अच्छे से मसाज, 2 मिनट का हल्के हल्के मसाज पूरे चेहरे पर देना है। एवरी नाइट ये प्रोसेस करना है, 7 days तक कंटिन्यू। फिर उसके बाद 2 मिनट का मसाज देने के बाद इसी प्रकार से इसे लगाकर और नाइट के लिए इसे छोड़ देना है। आप चेहरे को मॉर्निंग में ही वॉश कर सकते हैं। और नाइट ये जब भी सॉल्यूशन आपके स्किन पर रहता है तो स्किन इसे एब्जॉर्ब करती है और दाग मिटाने में हेल्प करती है। जहाँ पर आपको ज़्यादा दाग है तो वहाँ पर थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लेना है, पेशेंस के साथ इसे हल्के हल्के मसाज करते हुए लगाना है। जो आलू है उसे रब करना है। पहले तो हमने सॉल्यूशन स्किन पर लगा लिया है, उसके बाद आलू से इसे अच्छे से हल्के हल्के मसाज देना है तो दाग मिटाने में बेहद बेस्ट रिजल्ट मिलेंगे ओनली 7 days में। और नाइट इसे लगा के छोड़ देंगे, मॉर्निंग में ही इसे वॉश करना है। 7 days तक कंटिन्यू ये प्रोसेस आपको करना है। नेक्स्ट हम देखेंगे हर्ब से बनी मेडिसिन जो हमें एवरी नाइट पीना है, जो हमारे स्किन को अंदर से रिपेयर करेगी, स्किन को सॉफ्ट और मुलायम बनाएगी। इसे मुलेठी पाउडर के नाम से जाना जाता है। आयुर्वेदिक शॉप में आराम से मिल जाती है। इसे मराठी में ज्येष्ठमध भी कहा जाता है।
इसे लेने का तरीका हम आगे, आगे देखेंगे, इसके हमें क्या-क्या बेनिफिट्स मिलते हैं, इसमें कौन से पोषक गुण होते हैं वो भी देखेंगे। इसमें विटामिन ए और बी पाया जाता है, एंटी इन्फ्लामेटरी गुण पाए जाते हैं जो हमारे सूजन को भी कम करता है। इसकी खासियत यह है कि हम जो भी दिन भर में खाना उल्टा पुल्टा कुछ भी खा लेते हैं, ऑयली स्पाइसी मैदे की चीज़ें, उसके कारण हमारे लीवर पर लोड आता है, लीवर के आसपास गंदगी जमने लगती है। तो ये सारे जो गंदगी होती है उसे क्लियर करने में, बॉडी को डिटॉक्स करने के लिए मुलेठी पाउडर बेहद बेस्ट रिजल्ट देता है। ये एक हर्ब है जो हमारे स्किन को अंदर से रिपेयर करने का काम करती है और सारे दाग मिटाने में हेल्प करती है। इसे लेने का तरीका, एक गिलास पानी लेना है, एक स्पून मुलेठी पाउडर इसमें ऐड कर देना है और रात में सोने से पाँच मिनट पहले इसे आपको पी लेना है। कंटिन्यू वन मंथ तक आप इसे पी सकते हैं, इसके कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। थ्री मंथ्स तक भी कंटिन्यू कर सकते हैं। आपको जैसे रिजल्ट मिलेंगे वैसे ही आपको अच्छे से इसे आपको बिलीव कर पाएंगे कि हमारे दाग इससे क्लीन हो रहे हैं। जैसे जैसे अच्छे रिजल्ट मिलते हैं तो थ्री मंथ्स तक भी आप इसे कंटिन्यू कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, हर्ब से बनी मेडिसिन आपके स्किन को अंदर से रिपेयर करेगी और जो सॉल्यूशन हमने बनाया है वो आपके दाग मिटाने में, स्किन को सॉफ्ट और मुलायम बनाने में ऊपर से वर्क करेगी। दोनों चीज़ें आप एक साथ नाइट में ही इसे अप्लाई करना है तो नाइट में हमारी स्किन अंदर से रिपेयर होने का काम करती है। अच्छे से नींद लेना है, भरपूर पानी पीना है, धूप में निकलेंगे तो स्कार्फ चेहरे पर कवर कर लेना है। ये चीज़ें आप ध्यान में रखेंगे तो आपको बेहद बेस्ट रिजल्ट मिलेंगे। आप देखेंगे Best 5 फूड जो दाग मिटाने में हेल्पफुल होंगे। ये जो फाइव फूड्स होते हैं वो हमारे खाने में हमें इंक्लूड करने हैं। इसमें सबसे फर्स्ट नंबर पे आता है नींबू पानी। इसमें ढेर सारा विटामिन सी पाया जाता है, एंटीबैक्टीरियल गुण पाए जाते हैं जो बॉडी डिटॉक्सिफिकेशन का काम करता है। इसके साथ ही ब्लड सर्कुलेशन को फास्ट करता है, खून को साफ करता है, अंदर से स्किन को रिपेयर करता है, दाग मिटाने में बेहद बेस्ट रिजल्ट देता है। वन पर्सन के लिए आधा लेमन का जूस एवरी डे लेना मस्ट होता है। सेकेंड नंबर पे आता है संतरा। इसमें ढेर सारा विटामिन सी पाया जाता है। जैसे भी मार्केट में सीजनेबल संतरा आने अवेलेबल हो जाते हैं तो तुरंत हमें एवरी डे एक संतरा खाना स्टार्ट कर देना है। इसमें ढेर सारा विटामिन सी होता है जो हमारे स्किन को अंदर से रिपेयर करने का काम करता है, दाग हटाने में बेहद बेस्ट वर्क करता है। एवरीडे आप एक संतरा खाएंगे तो आपके स्किन पर किसी भी प्रकार के दाग नहीं आएंगे। यह आपकी बॉडी को डिटॉक्सिफाई करता है, खून को साफ करता है और सारे स्किन से जुड़े तमाम प्रॉब्लम्स को क्लियर करने में हेल्पफुल होता है। थर्ड नंबर पे आता है एक टोमेटो। एवरी डे हमें खाने में इंक्लूड ज़रूर करना है। इसे अगर आप सलाद के रूप में लेते हैं तो इसमें ढेर सारा विटामिन सी के साथ साथ जिंक भी होता है जो हमारे pigmentation के दाग मिटाने में बेहद बेस्ट रिजल्ट देता है। एवरीडे एक टोमेटो ज़रूर खाएं। फोर्थ नंबर पे आता है छाछ। एवरीडे लंच में एक गिलास छाछ अगर आप पीते हैं तो ये आपके स्किन को अंदर से रिपेयर करने का काम करता है। इसमें लैक्टिक एसिड पाया जाता है जो आपके डेड स्किन को रिमूव करता है, दाग हटाने में और आपकी स्किन को अंदर से सॉफ्ट और मुलायम बनाने में हेल्पफुल होता है। इसके साथ ही यह आपके ब्लड सर्कुलेशन को बेहतर बनाने में हेल्प करता है, पेट साफ करने में आपको मदद करता है। अगर पेट अच्छे से साफ होता है तो स्किन भी अंदर से ग्लो करने लगती है, क्लीन होने लगती है। इस फाइव फूड में लास्ट जो चीज़ आती है वो है आलू। आलू में ढेर सारा विटामिन सी, पोटेशियम और ब्राइटनिंग एजेंट पाए जाते हैं जो स्किन को अंदर से रिपेयर करते हैं, दाग हटाने में बेहद बेस्ट रिजल्ट देते हैं। इसे आपको उबाल ही खाना है। आप अगर फ्राइड करके इसे खाएंगे तो इसके जिस प्रकार से बेनिफिट्स मिलने चाहिए बिल्कुल भी नहीं मिलेंगे। आप अगर इसे उबाल कर खाते हैं, वीक में दो से तीन दिन अगर आप एक आलू उबाल कर खा लेते हैं तो आपको इसके बेहद बेस्ट रिजल्ट मिलेंगे, आपके दाग मिटाने में हेल्पफुल होगी। फ्रेंड्स, आप किसी भी प्रकार के दाग प्रॉब्लम से गुजर रहे हैं तो आपको ये सारी बातें ध्यान में रखनी है। सबसे पहले हमने देखा है सोल्यूशन, उसके बाद हमने देखा हर्ब आयुर्वेदिक जो मेडिसिन हमने देखी है वो हमें अंदर से पीनी है, और थर्ड चीज Best 5 फूड जो वो अगर आप खाने में इंक्लूड करते हैं, ये सारी चीज़ें अगर आप ठीक से फॉलो करते हैं कुछ दिनों के लिए तो तुरंत आपके दाग मिटाने में बेहद बेस्ट रिजल्ट मिलेंगे। अगर आपको इसके अच्छे रिजल्ट मिलते हैं तो मुझे ज़रूर बताना है। स्वस्थ रहे, मस्त रहे, हेल्दी रहे और सबसे बेस्ट चमकते रहे। Thank you so much.